हेलो स्टूडेंट्स, यह कक्षा 10वीं के अंग्रेजी विषय के अक्टूबर माह का असाइनमेंट का उत्तर है, जिसमें मैं अभी इन प्रश्नों के उत्तर को एक्सप्लेन नहीं करूंगा। इसके तुरंत बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको इनके सभी प्रश्नों के उत्तर और उनके प्रश्नों सहित एक्सप्लेन करूंगा। चलिए देखते हैं। यह पोयम है जिसको ध्यान से पढ़ने के बाद इनके प्रश्नों का उत्तर देंगे। जैसे कि पोयम से तीन ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। तो पहले ए का जो आंसर है वो है दूसरा, और बी का आंसर है पहला, और सी का आंसर है फिर दूसरा। अब इन सभी प्रश्नों के उत्तर को मैं कॉपी में लिख करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए, पोयम के क्वेश्चन डी और ई के उत्तर यहाँ पे है। ये आप स्क्रीनशॉट ले लें या आप इसको वीडियो को रोककर लिख लें। अब देखिए दूसरे प्रश्न को, जो कि आपके लेसन से है। दूसरे प्रश्न में दो ए और बी प्रश्न दिए हैं। दूसरे का बी, तीसरा क्वेश्चन, तीसरे क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ पे है। उसके बाद तीसरे में बी क्वेश्चन भी है, जिसमें अब सेटिंग जो है क्वेश्चन में अंडरलाइन नहीं किया गया था, उसको करना था उन्हें, इसका भी आंसर दिया गया है। चौथा क्वेश्चन, जिसमें वर्ब की करेक्ट फॉर्म लिखने के लिए कहा गया है, रिक्त स्थान के रूप में है, ये देख सकते हैं आप। दूसरे रिक्त स्थान में जो विकल्प दिया है did not, इसे क्वेश्चन पेपर में आपका प्रिंटिंग मिस्टेक किया है, इसे आप करेक्ट करेंगे और वही आंसर है। उसके बाद है पांचवा क्वेश्चन, जिसमें आपको पैराग्राफ लिखने के लिए कहा गया है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक पर। इसके लिए हिंट दिया गया है, इस हिंट के सहायता से लिखना है। तो पांचवें प्रश्न का जो आंसर है पैराग्राफ ये रहा। इसे मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। Thanks for watching and please share this video with your friends and don't forget subscribe this channel.